Students, question number 22 gaseous state, chapter 3 first year F Sc का। तो उसका 22 क्वेश्चन है एक्सरसाइज का और इसके स्टेटमेंट देखिए। Calculate the number of molecules and the number of atoms in given amount amounts of each gas. Calculate पता करना है ना हमने, molecules पता करने हैं and number of atoms in given amounts. तो इसका मतलब एक क्वेश्चन नहीं होगा, दो हिस्से होंगे ना, इसलिए अमाउंट्स कह दिए। तो इसका ए पार्ट है 20 C M cube of C H four methane. गौर करो, मीथेन मालिक्यूल में 5 एटम है, तो अगर किसी तरह हमें मोल पता लग जाए ना, मोल के बाद मालिक्यूल हम चैप्टर नंबर 1 वाला कंसेप्ट यूज़ करके कैलकुलेट कर लेंगे। और जब मालिक्यूल पता लग जाए फिर नंबर ऑफ molecules को एटॉमिसिटी से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो देखिए ए पार्ट क्या है, 20 C M cube of C H four at 0 degree Celsius and pressure 700 M M H G दिया हुआ है। और बी पार्ट है 1 C M cube of ammonia है at 100 degree Celsius and pressure कितना है 1.5 ए टी एम। देखो ना यूनिट्स में गड़बड़ की हुई है ना। और अगर किसी फार्मूले में आर की वैल्यू आप पुट करना चाहेंगे ना, करनी पड़ेगी, तो जो यूनिट्स are के साथ होंगे, याद होगा आपको जो कॉमन हम यूज़ करते हैं उसके यूनिट क्या होते हैं, A T M, D M cube, याद आ गए वो वाले जो यूनिट थे ना, तो उस यूनिट्स को हमने देखना। अब हम देखते हैं कि इसमें आ, चार थी ना बातें, आपको याद होंगी। फिर मैं एक दफ़ा बताऊं, जो आम यूज़ करते थे उसकी वैल्यू थी point zero eight two one A T M D M cube पर मोल पर केल्विन। फिर रिपीट कर लेंगे, फिर रिपीट कर लेंगे, फिर आप लिख के देख लेंगे, आपको ये कभी भूलेगा ही नहीं। अब हम डाटा कलेक्ट करते हैं। डाटा कलेक्ट कीजिए। देखिए ए पार्ट में ये ब्लैक वाला सारा डाटा है, we twenty C M cube है, उसके हमने डी एम क्यूब बना लिए। क्यों जी, मजबूरी बन गई कि आर के यूनिट के अंदर डी एम क्यूब है तो उससे मैच करवाने वाला यूनिट करना है। टेम्परेचर 0 डिग्री सेल्सियस है, आप चेक भी कर सकते हैं, स्टेटमेंट में मौजूद है, आपने केल्विन बना लिए हैं। और प्रेशर 700 एम एम एच जी है, आपने क्या किया, 700 को 760 पे डिवाइड कर दिया। वो कन्वर्शन का तरीका फार्मूला आपको बताया हुआ है, point nine two A T M आ गया। नंबर ऑफ moles पहले ढूंढेंगे हम, सीक्वेंस सोच लिए, moles के बाद molecules फाइंड आउट करेंगे, जब मालिक्यूल आ जाएंगे फिर एटॉमिसिटी से मल्टीप्लाई करके number of atoms भी आ जाएंगे। तो चेक कर लेते हैं कैसा किया भी है, करना भी चाहिए था कि नहीं। ये हमारा रिलेशनशिप है। कौन सी इक्वेशन है? बिल्कुल आइडियल गैस इक्वेशन है। और इसमें से मोल फाइंड आउट कर लो। मोल कहाँ पे है? एन, एन पता कर लो, ये एन लिखा हुआ है ना, एन नज़र आ रहा है, देख लीजिए ये एन। अब इसमें सारी वैल्यूज पुट कर दो। बोली वैल्यूज देखते हैं पुट कैसे की। Point nine two A T M आपने ऊपर बनाया था, point zero two D M cube आपने कन्वर्शन की थी, आर की वैल्यू है और देख लो ये टेम्परेचर है। इसको इसको मल्टीप्लाई कर लिया, ये आंसर आ गया। इसको इससे मल्टीप्लाई कर लिया, ये आ गया। लेकिन ये देख लो डी एम क्यूब से D M cube cancel, A T M से ए टी एम कैंसल। और बताइए कौन सी चीज़ें हमारे पास आई? पर मोल ऊपर नहीं है, कैंसल ही ना हो सकता, फिर देखो कहीं नहीं है। और कैल्विन से पर कैल्विन कैंसल, ये देखो ज़रा कैल्विन से पर कैल्विन, बचा ही पर मोल। फिर ऊपर वैल्यू ये है, नीचे ये है, ये पर मोल ऊपर ना ले जाए, ये हो जाएगा मोल। तो डिवाइड करो, हमारे पास मोल आ गया, ये मोल आ गए हुए हैं। मोल आ गए तो अगले मसले हमारे हल हो गए। कैसे जी, चेक कर लेते हैं। Number of molecule find out करने हैं। मोल जो फाइंड आउट किए हैं ना, कौन से वाले, ये वाले यहाँ रखें, एवोगैड्रो नंबर से मल्टीप्लाई कर दें। मल्टीप्लाई हमने कर दिए, देख ले मल्टीप्लाई कर दिए, खुद करेंगे तो बहुत अच्छी समझ आएगी। ये आंसर आ गया। अब मैं डेसिमल पॉइंट को यहाँ से एक दो तीन दर्जे राइट साइड पे ले गया हूँ, तो मुझे तीन इधर से माइनस करना पड़ेगा ना, ये वैल्यू जो बड़ी कर रहा हूँ तो छोटा करूँगा ना इसे फिर, तो ये ट्वेंटी बच जाएगा। तो ये हमारे पास number of molecules ये आए हैं four point nine four into ten raise power twenty. अब बताइए क्या करना है जी। हाँ बिल्कुल ऐसा ही है, आप जैसे कह रहे हैं कि नंबर ऑफ एटम भी तो हमने फाइंड आउट करने हैं ना। Number of atom C H four के फाइंड आउट करने के लिए तरीकाकार देखिए क्या है। वही formula, number of molecules into atomicity. Molecules की तादाद क्या थी, four point nine four into ten power twenty, और फाइव से क्यों मल्टीप्लाई किया? सी एच फोर में एटॉमिसिटी गिने कितनी है, number of atoms कितने हैं, फोर प्लस वन, एक कार्बन चार एच, फाइव से मल्टीप्लाई किया, ये आंसर आ गया। अब मैं डेसिमल पॉइंट इधर ले गया हूँ, इस वैल्यू को छोटी कर रहा हूँ ना, तो फिर मुझे ये बड़ी करनी पड़ेगी, एक ऐड करना पड़ेगा ना। डेसिमल पॉइंट एक दर्जा लेफ्ट ले गया हूँ तो प्लस वन करूँगा, ट्वेंटी वन, तो ये हमारा आंसर आ गया। इसको भी जब आप सॉल्व खुद करेंगे तो आपको इसको समझना आसान हो जाएगा, और फिर जो क्वेश्चंस में एग्जामिनर थोड़ी सी चेंजेस करते हैं तो ज़ाहिर है उसको भी आप मैनेज करने में कामयाब हो जाएंगे। Thank you very much.